संगम नगरी Prayagraj में उमेश पाल हत्याकांड हुआ था और आज उमेश पाल हत्याकांड के दूसरे बड़े आरोपी को पुलिस ने मुठभेड़ में ढेर कर दिया। हम इस समय खड़े हैं, ये मर्चरी है, पोस्टमार्टम हाउस है जहां पर हम खड़े हैं और यहीं पर इसका जो है शव लाया गया है। आपको बताएं कि जो उमेश पाल हत्याकांड हुई थी वो हत्याकांड के बाद पहला एक इनकाउंटर किया गया था, उसके बाद ये दूसरा इनकाउंटर किया गया है। पहला जो इनकाउंटर हुआ था उसमें वो जो क्रेटा कार थी उस कार का जो ड्राइवर था उसका इनकाउंटर किया गया था। ये दूसरा इनकाउंटर है जिसमें आज उस्मान को मार गिराया गया है। उस्मान वो शख्स है जो इलाहाबाद के थरवई इलाके में रहता था। हम दिखाएंगे यहाँ पर पुलिस भी मौजूद है। तो उस्मान की हम बात करें तो उस्मान वो शख्स है जो इलाहाबाद के थरवई इलाके में रहा करता था और थरवई में ही छोटी मोटी चोरी किया करता था। इसकी कहीं ना कहीं अतीक अहमद से इसकी लिंकअप हुआ, इसका संपर्क हुआ। उसके बाद ये अतीक अहमद के लड़के की भी कभी कभी गाड़ियाँ चलाया करता था। तो कहीं ना कहीं ये जो सूत्रों के हवाले से जो खबर मिल रही, तो जिस तरह से इसका लिंक अतीक अहमद से हुआ था, उसके बाद ये अतीक अहमद के लिए काम करने लगा था, बराबर आता जाता था। इसका एक भाई है, वो भी चोरी के आरोप में इलाहाबाद के नैनी जेल में एक दो बार नहीं तीन बार वहाँ पर जेल काट चुका है। तो ये भी कहीं ना कहीं छोटा मोटा आरोपी था। उसके बाद जैसा ही अतीक गैंग से इसका संपर्क हुआ है, उसके बाद ये अतीक अहमद, उसके बाद ये बड़ा अपराधी बन गया। जिस तरह से ये उमेश पाल हत्याकांड हुई हुआ था, इस हत्याकांड में जो पहली गोली चलाई गई थी वो इसी उस्मान के द्वारा चलाई गई थी। ये तरह तरह का नाम इसलिए बदला करता था क्योंकि ये पुलिस से बचने के लिए अपने नाम का तरह तरह का नाम बदला करता था। कभी चौधरी लगाया करता था, कभी छर्रा लगाया करता था। तो इस तरह के नामों का प्रयोग करता था ताकि इसकी पहचान ना हो पाए, इसकी शिनाख्त ना हो पाए, जिसको लेकर पुलिस बराबर दबिश दे रही थी। और ये घटनाक्रम के बाद से ही अपने घर पर छुपा हुआ था। पुलिस को पता चला, उसके बाद आज सुबह से ही पुलिस जो है वहाँ पर पहुँच गई थी और जैसे ही पुलिस ने घेराबंदी कर रखी थी उसी दौरान इसने पुलिस के ऊपर फायरिंग करना चालू किया और घर से बाहर निकला। जैसे ही कुछ दूर आगे बढ़ा तो वहीं एक नहर है, नहर के बगल में ही उसकी जो है जब जो डेड बॉडी है वो वहाँ पर मिली। नहर के बगल में ही जब ताबड़तोड़ गोलियाँ चली है तो पहली गोली पुलिस ने जब मारी है तो उससे पहले ये पुलिस को गोलियाँ ताबड़तोड़ गोलियाँ ये भी चला रहा था। तो जिस तरह से जिसकी तरफ से उस्मान जो आरोपी है जो गोली चला रहा था उस सीसीटीवी फुटेज में दिखाई दे रहा है सदरी पहनकर, तो जिस तरह से इसने जो आज गोलियां पुलिस के ऊपर चलाई, जवाबी फायरिंग में पुलिस ने उसे मार गिराया है वहाँ पर आ, उसको तीन गोलियाँ। तो अभी प्रॉपर तौर पर पता चल रही है कि जिस तरह से प्राथमिक उपचार केंद्र ले जाया गया था वहाँ पर एक गोली उसके गले में लगी है जहाँ पर पट्टी लगाई गई है, एक पैर के पास और एक कमर के आसपास एक गोली बताई जा रही है। लेकिन जिस तरह से यह पूरे घटनाक्रम हुआ है तो एक बड़ा खुलासा इलाहाबाद में आज पुलिस ने दूसरा एनकाउंटर करके दिखाया है और पुलिस बराबर दबिश दे रही है, अपराधियों को पकड़ने की कोशिश कर रही है। इस समय हम इलाहाबाद के मर्चरी पोस्टमार्टम हाउस पे हैं और यहाँ पर इसका शव लाया गया है। यहाँ पर पुलिस भी एहतियातन के तौर पर बैठाई गई है और शव इस मर्चरी के चीर घर में रखा गया है। अभी इसका पोस्टमार्टम से पहले इसका जो है इसका पंचनामा कराया जाएगा और पंचनामा के बाद इसका पोस्टमार्टम कराया जाएगा। तो लिहाजा अभी पुलिस सारे तथ्यों को इकट्ठा कर रही है, समझने की कोशिश कर रही है कि अगर ये अपराधी था, इसका क्या आपराधिक रिकॉर्ड था, किस तरह से ये अपराध इसने किया था और जो ये सीसीटीवी फुटेज आई है उसके आधार पर इसकी शिनाख्त हुई थी। लेकिन पुलिस अभी पूरी जानकारी मीडिया तक नहीं दे रही। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह से जो ये अपराध हुआ था, ये जो घटना हुई थी, इसका क्या आपराधिक रिकॉर्ड है, ये सारी चीज़ों का पुलिस खंगालने की कोशिश कर रही है कि आखिर किस किस थाना क्षेत्र में इसका अपराध था, कितना बड़ा अपराधी था और आगे क्या अपराध इसने कर चुक ये कर चुका था और आज इसका अंत हुआ है। क्योंकि पुलिस बराबर से लगी हुई है, अपराधियों की धरपकड़ कर रही है। इलाहाबाद नहीं, Uttar Pradesh नहीं, पूरे भारतवर्ष में इसकी छापेमारी की जा रही है। जहां तक कि जितने बड़े अपराधी Uttar Pradesh के, चाहे वो उत्तरांचल हो, चाहे वो पूर्वांचल हो, सभी जगह के जितने भी बड़े अपराधी हैं सभी की धरपकड़ की जा रही है। इसके तार तार जोड़े जा रहे हैं कि कहाँ से किसकी क्या भूमिका हो सकती है, वो सब पे पुलिस काम कर रही है।